हेलो दोस्तों, मैं हूं ATUL MASOTIYA और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Let's_Crack_TET। दोस्तों बात करेंगे आज एक ऐसी चीज़ के बारे में जिसके बारे में कवियों ने अपने शब्दों के माध्यम से बहुत ज़्यादा उनके बारे में अपना बखान किया है, मतलब बहुत सारी बातें उनके बारे में की हैं कविता और गानों के माध्यम से। अभी नेहा कक्कड़ जी का गाना आपने सुना होगा, हाँ चलो ले चलें तुम्हें तारों के शहर में। लेकिन नेहा कक्कड़ जी बेचारे ये नहीं जानते कि तारों का तापमान, बा, बात करें सूर्य भी एक तारा है और सूर्य का बाह्य तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस है। उन मोहतरमा को कोई बताए कि 1000 डिग्री पर आग लग जाती है, क्या मरना है जाके वहाँ? ये बहुत सारी बात आप लोगों को बताऊंगा, तारों के शहर में जाने के बाद फायदे हैं या नहीं है। आगे ये गाना आपके लिए गाना, अपनी मोहतरमा के लिए गाना फायदेमंद होगा या नहीं होगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपनी आज इस वीडियो को, और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगने वाला है, जिसमें हम बात करने वाले हैं तारों के जन्म और मृत्यु को लेकर, किस प्रकार से एक तारा जन्म लेता है और किस प्रकार से एक तारे की मृत्यु होती है, उन सभी जीवन गाथा को बात करेंगे हम तारे की जीवन गाथा को लेकर। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को क्या करना है कहने की आवश्यकता नहीं पड़नी चाहिए, फिर भी आप लोग क्या करें मजबूर कर देते हैं कहने के लिए। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप लोगों को लगता है कि चैनल पर दी जाने वाली जानकारी बेहतर है, अच्छी है, आपके लिए बेनिफिशियरी है। चलिए दोस्तों समय को बर्बाद न करते हुए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी इस अदालत को। आज की अपनी इस अदालत का विषय मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। अदालत का विषय है तारों का जन्म और मृत्यु। संपूर्ण जानकारी हम देंगे बहुत ही शानदार तरीके से। देखते हैं कितने बच्चे इस क्लास को शेयर करके हमारे इस क्लास को खुशनुमा बनाते हैं। चलिए भाई, ये आपका है सौरमंडल, ये आपका सौरमंडल है हमारा, यानी सौर परिवार है जिसको मैं आपको दिखा रहा हूं। आइए बात करते हैं परिभाषा टू। अरे परिभाषा टू से पहले कम से कम परिभाषा वन तो दिखा दो सर जी। ये पूरे ब्रह्मांड निम्न में से मिलकर बना है, मतलब ब्रह्मांड जिनसे मिलकर बना है उन सभी को मैंने बताया है, ठीक है। बढ़े आगे, इससे पहले हम परिभाषा वन देख लेते हैं सौरमंडल से पहले। आज थोड़ी पीपीटी मतलब क्या कर रही है, अपनी मनमर्जी चला रही है, जब मन कर रहा है चल रही है, जब मन कर रहा है पीछे हट रही है। चलिए आ चुके हैं हम सौरमंडल पर। तो सौरमंडल वह है जिसमें सूर्य और वह खगोलीय पिंड सम्मिलित हैं जो इस मंडल में एक दूसरे से गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा बंधे हैं। अब यार गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है ये बात पूछनी आपको नहीं चाहिए, क्योंकि आप लोग स्टूडेंट हैं विकास विजय सिंह त्यागी के। मैं नहीं, वो साइंस पढ़ाते हैं बहुत अच्छी तरह से, आपको बताया होगा गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में, और अगर नहीं बताया है तो वो बता देंगे, अगर उनका टॉपिक अभी नहीं चला होगा तो नेक्स्ट टाइम वो बताएंगे। अगर थोड़ा सा व्यू ले देना चाहूँ तो मैं इतना कह सकता हूँ, इसको कह सकते हैं अट्रैक्शन। मतलब कहते हैं ना जैसे पार्टी में किसी को देखकर सबकी निगाहें उसकी तरफ को होती हैं और वो अपनी तरफ को किसी चीज़ को खींचता है, मतलब कोई एक, एक बेहतर, एक कहते हैं ना किसी की ड्रेस लोगों की निगाहें टिका लेती है अपनी तरफ, लोगों को अपनी तरफ आकर्षित करती है। ठीक उस प्रकार से एक ऐसा बल जो अपनी तरफ खींचने का काम करे वो क्या करता है? गुरुत्वाकर्षण बल कहलाता है। ठीक है, यानी सौर मंडल वह है जिसमें सूर्य और वह खगोलीय पिंड सम्मिलित हैं जो एक मंडल में एक दूसरे से गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा बंधे हैं। ठीक है, यानी एक दूसरे को दूर, एक दूसरे से दूर नहीं जाने देते हैं। बढ़े आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हमारा सौर परिवार है। सौर परिवार में हमारे कितने ग्रह और तारे हैं आपको पता है। ये है हमारे सूरज चाचू। आपने गाना सुना नहीं वो, सूरज चाचू सो, ओ, चंदा मामा सो गए सूरज चाचू जागे, सुना नहीं? चंदा मामा सो गए सूरज चाचू जागे। तो ये सूरज चाचू है और सूरज चाचू का जो पूरा परिवार है वो परिवार कौन सा है? सूरज चाचू के परिवार में आपको मरकरी, आपको Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune देखने को मिलेगा। नहीं समझ में आ रहा सर जी, अरे आएगा भी, आप लोग हिंदी मीडियम से हो ना तो इसलिए कुछ लोगों को दिक्कत आ रही होगी, तो हिंदी मीडियम वालों के लिए मैं लिख देता हूँ। ये जो छोटा सा आपको दिख रहा है ये आपके, ये आपका बुध ग्रह है, ठीक है। ये दूसरे नंबर का आपका शुक्र है, ये आपकी पृथ्वी है और ये आपका मंगल है। और जो बड़ा सा दिख रहा है दोस्तों आपको, ये आपका बृहस्पति है। ये बड़ा सा क्या दिख रहा है आपका? ये आपको बृहस्पति दिख रहा होगा। ये आपको शनि है, इसको मिनी सौरमंडल भी कहते हैं, मतलब मिनी सौर पैनल। आपको इधर से आ जाएगा यूरेनस, आपका अरुण हो जाएगा, और अरुण का बड़ा भैया यहाँ पर आपको वरुण देखने को मिलेगा। सर जी आपने लिख तो दिए, इनको याद कैसे करें? How to learn this concept, so please tell me sir. बताएंगे यार, सब्र करो, कम से कम इतना तो सब्र किया करो। वीडियो देख नहीं रहे मतलब लाइक उसको कर नहीं रहे आप लोग, बस बता दो, बता दो हैं। चलो बता रहे हैं आपको। देखो इसके लिए मैंने एक रामबाण ट्रिक बनाई आप लोगों के लिए। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये ट्रिक बहुत अच्छी लगने वाली है। ट्रिक समझ सुन लीजिएगा, ट्रिक कितनी बढ़िया है। ऐसे मानो जैसे किसी व्यक्ति के द्वारा कहे हुए सेंटेंस को दोहरा दिया हो, जैसे बस प्रेम से छू पति शनि अरुणवा, पति शनि अरुणवा, है ना ट्रिक बढ़िया दोस्तों। बस प्रेम से छू पति शनि अरुणवा। बै का मतलब क्या है दोस्तों? बै से बुध हो जाएगा, से से शुक्र हो जाएगा, प्रे से पृथ्वी हो जाएगी, ठीक है, से यहां पर साइलेंट मोड पर रहेगा, छह से क्षुद्र ग्रह हो जाएगा, मैं से मंगल ग्रह हो जाएगा, और बृहस्पति और मंगल के बीच में कुछ छोटे छोटे आपको ग्रह देखने को मिलते हैं, उनको कहते हैं क्षुद्र ग्रह। पति से बृहस्पति ग्रह हो जाएगा, शनि से शनि होता ही है, अरुण से अरुण, और वा से क्या हो जाएगा दोस्तों? वरुण ग्रह हो जाएगा। तो पूरा सौरमंडल याद हो गया आपको।
हो गया नहीं हो गया दोस्तों पूरा सौरमंडल याद हो गया होगा यार। इतना बेहतर तरीके से आप लोगों को बताने का प्रयास कर रहा हूं, आप एक एक बार हुंकारा भरने को तैयार नहीं है अतुल सर की इस क्लास में। आ गया समझ में, चलो भाई बहुत बढ़िया। अब लगा जैसे आप लोगों ने कहा हो कि हाँ सर समझ में आ गया। देखिए भाई, अब परिभाषा टू क्या कहती है, what is saying the definition of second, so please listen me. परिभाषा टू क्या कहती है, सूर्य जो कि एक तारा है, उसके चारों ओर अंडाकार मार्ग के सहारे उसकी परिक्रमा करने वाले ग्रहों, उपग्रहों, पुच्छल तारों, उल्काओं तथा क्षुद्रों, क्षुद्र ग्रहों के सम्मिलित समूह को सौर मंडल कहते हैं। क्या कहते हैं? सौर मंडल कहते हैं। सूर्य जो कि क्या है, एक तारा है। आप लोग को शायद बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जिनको पहली बार ये जानकारी मिली होगी, सर सूर्य एक तारा है। अरे बच्चों तारा ही है, सूर्य एक तारा है। हाँ ये बात अलग है कि वो वो तारा नहीं है जो सक, स, सकीना को लेकर पाकिस्तान गया था, सकीना को लेने पाकिस्तान गया था। आपने मूवी देखी होगी गदर मूवी, और उसमें आपने उसको कहता है कि अगर आप इस कागज पे मोहर नहीं लगाओगे तो क्या तारा पाकिस्तान नहीं जाएगा? तारा पाकिस्तान जाएगा और अपनी सकीना को वापस लेकर आएगा। ये वो वाला तारा नहीं है, वो है सनी देओल गदर मूवी के, ठीक है। लेकिन यहाँ बात कर रहे हैं एक ऐसे, एक ऐसे उल्का पिंड की, एक ऐसे खगोलीय पिंड की जिसमें अपना प्रकाश हो, जिसमें हीलियम और हाइड्रोजन के संलयन की क्रिया होती हो, जिसके कारण ऊर्जा उत्पन्न होती हो। ठीक है भाई, चलिए बढ़े आगे, चलिए बढ़ते हैं। ब्रह्मांड निम्न से मिलकर बना है। अरे किन किन से मिलकर बना गुरुजी? अरे देख लो भाई किन से मिलकर बना है। ब्रह्मांड निम्न में से मिलकर बना होता है तारे, ग्रह, उपग्रह, क्षुद्र ग्रह, कृत्रिम उपग्रह, उल्कापिंड या पुच्छल तारा। इन सभी से मिलकर क्या बना है भाई? ब्रह्मांड बना है। क्या बना है? ब्रह्मांड बना है, यानी कॉस्मोलॉजी बनी है। ब्रह्मांड बना है और कॉस्मोलॉजी बनी है। ठीक है, बढ़े आगे चलिए। तारे, ओहो गुरुजी अब तो आप उसी को ले आए जिसके बारे में नेहा कक्कड़ जी कह रही थी अभी। क्या कह रही थी भाई? केवल नेहा कक्कड़ जी ने नहीं कहा, बहुत से लोगों ने कहा। तारों से चमकता गहना हो, ये भी तो सुनाया आपने। मतलब तारों का जिक्र लेखकों ने, कवियों ने, सिंगर्स ने बहुत ज़्यादा किया है। पहाड़ों पर्वत का किया है। अक्सर मैं जब नदी कराता हूँ तो नदियों के बारे में जितनी भी कृतियाँ हैं, जो, जो कविता हैं, जो पंक्तियाँ अच्छी लगती हैं, मैं आपको सुना देता हूँ। ठीक उसी प्रकार तारों के संदर्भ में बहुत सारी आप पंक्तियाँ याद कर लीजिएगा, यकीन मानिए आपको बहुत मजा आएगा। जब मैं इकोनॉमिक्स पढ़ रहा था तो इकोनॉमिक्स पढ़ते समय मुझे गाना याद आ गया। मतलब पढ़ने का तरीका क्या होता है, देखो इकोनॉमिक्स पढ़ रहा था और इकोनॉमिक्स पढ़ते पढ़ते जब मैंने एक गाना सुन लिया, एक गाना, गाना बज रहा था एक रेडियो पर उस समय पे, गाने में था कि तेरी दो टकिया की नौकरी मेरा लाखों का सावन जा रही। मैंने कहा पागल समझ रही है क्या, हमारी नौकरी दो टकिया की और सावन लाखों का हो गया। हमने कहा यार लेखक ने इतनी बात लिखी क्यों?
कारण क्या हुआ? हमने जब ये देखा कि वो गाना कब आया था, तो दोस्तों जिस समय वो गाना आया था वास्तव में नौकरी दो टके की हुआ करती थी, नौकरी की कोई वैल्यू ही नहीं थी भारत के अंदर। उस समय सावन बड़े प्यारे हुआ करते थे, सारी जो शादीशुदा लड़कियां थी वो भी अपने घर आया करती थी, सभी नंद भावज एक साथ झूला झूला करती थी, तो सावन का महत्व ज़्यादा हुआ करता था। और दोस्तों वहाँ पर नौकरी का महत्व कम हुआ करता था, नौकरी का महत्व कम हुआ करता था। तो वो जिस लेखक ने जब लिख दिया वो उस समय के माहौल को देखकर लिखा। तो कहते हैं ना, जितनी भी मूवीज होती हैं, जो सीरियल होते हैं, वो कहीं ना कहीं या तो कल्पना पर आधारित होते हैं या सच्चाई का आईना होते हैं। चलिए दोस्तों बड़े आगे देखो जरा, तारे स्वयं प्रकाशित मतलब खुद का उनमें प्रकाश होता है। उष्णवती की द्रव मात्रा से भरपूर विशाल खगोलीय पिंड होते हैं। क्या होते हैं मित्रों? ये खगोलीय पिंड होते हैं। अर्थात तारे ऐसे खगोलीय पिंड होते हैं जिनका खुद प्रकाश होता है, अर्थात इनको किसी दूसरे के कंधे पर बंदूक रखकर चलाने की आवश्यकता नहीं है। इनकी बंदूक में बारूद पूरा है और कंधा भी इनका पूरा मजबूत है भाई, मतलब दूसरे पर निर्भर ये नहीं है। ठीक है, चले बढ़ते हैं आगे। ये है वो तारा जो आपको दिख रहा है, जिसको देखकर आप आंख मीचकर विश मांगते हो, काश मेरी शादी उसी से हो जाए जिससे आप सोचते हो। ठीक है, तो ऐसे ऐसे विश जब आप मांगते हो, काश मेरी नौकरी 2021 के अंदर ही लग जाए, काश मैं इस बार ही इनकम टैक्स ऑफिसर बन जाऊं, काश मैं इस बार ही शिक्षक बन जाऊं, मतलब जो भी आपने अपने मन में रखा हुआ है, भगवान आपकी इच्छा को पूर्ण करे। मैं ऊपर वाले से गुजारिश करता हूं, I request my God that you will success in your mission in this session. Okay, चलो आगे बढ़ते हैं, बढ़ते हैं आगे। तो देखिएगा तारों का निर्माण कैसे होता है, इसी को लेकर बात करी थी ना हमने, तारों का निर्माण कैसे होता है, ये प्रश्न सबसे पहले मैंने बात करी थी। अभी तक जो बताया ब्रह्मांड क्या होता है, सौरमंडल क्या होता है, उसमें कौन कौन से ग्रह हैं, कौन सा ग्रह किस दूरी पर है, बहुत सारी बातें मैंने आपको बताई। आकाश गंगा के घूर्णन से ब्रह्मांड में विद्यमान गैसों का मेघ प्रभावित होता है। आपने कभी देखा दोस्तों, अगर आप लोग गांव से बिलोंग करते हैं तब भी और शहर से बिलोंग करते हैं तब भी, ये बहाना मत बनाना सर हमें पता नहीं, हम तो गांव शहर में थे तो हमें ये गांव की बातें पता नहीं चल पाई। अरे कभी कभी शहर में होता है। आप अगर मैदान में स्कूल, स्कूल के मैदान में खेल रहे हो या कभी खेत में आपने जो गाँव से बिलोंग करते हैं कभी गेहूँ काटते समय देखा होगा जो आंधी आती है, आती है, अरे सब जगह आती है यार, गाँव में थोड़ी ना आती है, शहरों में भी आती है। जब तेज हवा आती है, तेज हवा क्या करती है, वो तेज हवा किसी जब एक दिशा से टकरा जाती है, दूसरी हवा से टकरा जाती है, तो वो सर्किल राउंड कर लेती है, मतलब अपने आप को एक साइक्लोन के तौर साइक्लोन बना लेती है। तो गांव में तो उसको हुला कहते हैं, हुलल्ला हुलल्ला मत बोलना उसको, ठीक है, उसको हुला कहते हैं। और इस तरीके से अगर वो पानी में बनती है तो उसको भंवर बोलते हैं, और अगर उसको हम आ, कहें हवा में तो उसको हुला बोलते हैं या उसको चक्रवात बोलते हैं, ठीक है। तो आकाश गंगा में भी, आकाश गंगा जब घूमती है ना, जब घूर्णन करती है, आकाश गंगा जब घूर्णन करती है, जब घूमती है, अपने ऐसे खुद धुरी पर, तो गैसों का जो मेघ होता है, वहां जो गैसेज होती हैं वो क्या होती हैं, उसका मेघ से वो प्रभावित हो जाती है, मतलब वो इधर उधर को दौड़ने लगती हैं। वह परस्पर गुरुत्वाकर्षण के कारण उनके केंद्र में नाभिकीय संलयन शुरू हो जाता है। क्या हो जाता है भाई? <clears throat> नाभिकीय संलयन शुरू हो जाता है दोस्तों, उस भाग में नाभिकीय संलयन शुरू हो जाता है। हाइड्रोजन के हीलियम में, हाइड्रोजन के हीलियम में बदलने की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है और दोस्तों इस अवस्था में तारा बन जाता है। क्या बन जाता है इस अवस्था में दोस्तों? तारा बन जाता है। चलिए दोस्तों बड़े आगे, ये तो था तारों का जन्म। <clears throat> देखो ये है स्टेलर नेबुला, मतलब ब्रह्मांड में गैसों का जो मेघ था, जो गैसों के जो बादल थे, वो क्या हुए दोस्तों? वो प्रभावित हो गए। जैसे वो घूमे वो प्रभावित हो गए, और प्रभावित हुए तो क्या हुआ दोस्तों? प्रभावित होने के बाद दो स्थिति बनती है, एक तो मैसिव स्टार बनता है और इधर आपका एवरेज यानी औसत स्टार बनता है। इसके बाद आपका रेड जायंट बनता है, जिसको बोलते हैं रक्त दानव, लाल रक्त दानव। क्या बोलते हैं इसको? लाल रक्त दानव। इसको दोस्तों लाल रक्त दानव बोला जाता है, ठीक है। रेड सुपर जायंट, ये सुपर जायंट होता है बिल्कुल। और भी प्लेनेटरी नेबुला, ये यहां पर बनता है, प्लेनेटरी नेबुला बनता है, और इधर से जाकर ये सुपरनोवा। अरे गुरुजी सुपरनोवा क्या है ये तो आपने बताया नहीं। अरे बताऊंगा यार, परेशान मतलब दिल को छोटा मत किया करो, एकदम से सब्र किया करो थोड़ा सा, तो उससे सब बताएंगे आपको, ठीक है। सुपरनोवा क्या होता है? देखिए सुपरनोवा क्या होता है, सुपरनोवा आगे जाके न्यूट्रॉन स्टार और आपका ब्लैक होल के रूप में अपने आप को परिवर्तित कर लेता है। ये आप देख रहे हो ना, बोना, बोना ग्रह या बोना तारा जिसको कहते हैं, इन सभी की चीज़ें आपको बताऊंगा क्या क्या बनते हैं, कैसे बनते हैं, इनके कैसे जन्म होता है, इनका कैसे मृत्यु होती है, कैसे इनका परिवार बढ़ता और कैसे एक भारत के अंदर नहीं बल्कि ब्रह्मांड के अंदर भी जनसंख्या बढ़ रही है तारों की, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, आइए बात करते हैं सबसे पहले केंद्र का हाइड्रोजन समाप्त होता है तो क्या होता है। काश कहीं ऐसा होता कि दो दिल होते सीने में, एक टूट भी जाता इसमें तो तकलीफ ना होती जीने में। चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं केंद्र का हाइड्रोजन समाप्त हो जाता है तो उसके बाद परिस्थितियां क्या बनती हैं। जब केंद्र का हाइड्रोजन समाप्त होने के कारण तारे का केंद्रीय भाग संकुचित होने लग जाता है। क्या हो जाता है? जब केंद्र का हाइड्रोजन समाप्त हो जाता है तो तारे का जो अंदर का भाग है वो संकुचित होने लग जाता है, और संकुचित होने पर स्थिति क्या बनती है? केंद्रीय भाग संकुचित होकर गर्म हो जाता है, किंतु बाह्य परत क्या होती है? बाह्य परत हाइड्रोजन का हीलियम में बदलना जारी रखती है। अच्छा दोस्तों, अगर फिजिक्स के फिजिक्स से कभी सर पढ़ाएंगे तो आप उनसे क्वेश्चन पूछना और आपको अच्छे से बताएंगे भी। आपने देखा कभी, आपने देखा गर्म पानी से भरा हुआ एक कांच का गिलास, गर्म पानी से तपते मतलब तपते गर्म पानी से भरा हुआ एक कांच का गिलास में अगर बाहर की तरफ से ठंडे पानी का छींटा मार दिया जाए तो वो चटक जाता।
यही प्रोसेस है जो इसमें हो रही है ना, ये मतलब उसका अंदर का तो प्रसार हो रहा है, अब बाहर से उसमें जो होता है ना तो उसमें एकदम से सुकड़न होती है, जो फैलन एकदम से सुकड़न जो होगी, जितना मुझको पता है उतना बता पा रहा हूँ, साइंस वाले अपने तरीके से बताएंगे। तो सुकड़न होती है तो वो टूट जाता है, जगह छोड़ देता है, ठीक है। चलिए बढ़े आगे। धीरे धीरे तारा ठंडा होकर लाल पड़ जाता है, लाल दिखने लगता है और उसे कहते हैं दोस्तों रक्त दानव। क्या बोलते हैं उसको? रक्त दानव। लाल खून, लाल होता है ना खून, तो इसीलिए तो इसको रक्त दानव कहते हैं दोस्तों। रेड जिएंट इसको बोला जाता है। क्या बोला जाता है इसको? रेड जिएंट इसको बोला जाता है। ये आपको दिख रहा है कुछ इस प्रकार की आकृति दिखती है, मतलब इस प्रकार का ये दिखता है आपको, जिसके बारे में मैं आपको बता रहा हूं। मजा आ रहा है ना दोस्तों? नहीं आ रहा? अरे कह दो यार मजा आ रहा होगा। मजा आ रहा तो शेयर कर दो एक बार फटाफट जल्दी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने सभी मित्रों में। चलो अब केंद्र में हीलियम कार्बन में बदलने लग जाती है। केंद्र की जो हीलियम है वो कार्बन में बदलने लग जाती है और कार्बन भारी पदार्थों में धीरे धीरे बदलने लग जाता है और भारी पदार्थ लोहे में परिवर्तित होने लग जाता है, लोहे में। अब जब लोहे में परिवर्तित होता है तो एक स्थिति बनती है साउथ की मूवी की तरह। जब आपने साउथ की मूवी देखी होंगी, जब बहुत सारे मतलब विलन, आ, विलन और मतलब गुंडे एक हीरो के ऊपर टूट पड़ते हैं ना, तो सब एक दूसरे के ऊपर ऐसे ऐसे लग जाते हैं। लेकिन साउथ की मूवी तो बस साउथ की होती है, जब ऐसे उनको फेंका जाता है, मतलब जब उस पर दबाव पड़ता है तो वो बाहर की तरफ को फेंकता है उन सभी को। सेम वही कंडीशन बनती है यहाँ पर दोस्तों। इसके फलस्वरूप तारे में तीव्र विस्फोट होता है जिसे सुपरनोवा कहते हैं। आदमी हो, वस्तु हो या कोई भी हो, एक निश्चित मात्रा में ही दबाव सहन कर सकती है। लगातार दबाव डालोगे तो उस पर क्रिया प्रतिक्रिया का नियम लागू हो जाएगा। अब क्रिया प्रतिक्रिया का नियम किसने दिया जरूर बताइएगा मेरे कमेंट बॉक्स में। क्रिया प्रतिक्रिया का नियम किसने दिया? तीन नियम उन्होंने दिए थे, दुनिया में उनको जाना जाता है। बहुत सारी चीज़ें साइंस की जुड़ी हुई हैं Geography से, जिससे मैं आपको बता देता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को सारी बातें अच्छी लग रही होंगी, कुछ बातें गलत भी लग रही हो तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को सेशन पूरा बढ़िया लग रहा होगा। बढ़ते आगे चलिए। अब यदि तारे का द्रव्यमान 1.4 एम एस, अब एम एस क्या है गुरुजी, तो गड़बड़ होगी, पता नहीं चला सर जी एम एस क्या है। एम एस मतलब एम एस धोनी, महेंद्र सिंह धोनी। अरे नहीं यार, महेंद्र सिंह धोनी आज जन्म ले लिया, महेंद्र सिंह धोनी उस समय थोड़ी ना हुआ करते थे जो इसका मतलब महेंद्र सिंह धोनी निकलेगा। यदि तारे का द्रव्यमान 1.4 एम एस या एम एस सूर्य का द्रव्यमान है, एम एस सूर्य का मास ऑफ, अब इसको बताए किसने दिया था? श्री चंद्रशेखर जी ने दिया था, ठीक है, से कम होता है तो वह अपनी नाभिकीय ऊर्जा को खोकर श्वेत वामन बन जाता है, अर्थात सफेद तारा बन जाता है, अर्थात व्हाइट डर्फ बन जाता है। और इसकी, इसको जीवाश्म तारा भी कहते हैं, इसको हम जीवाश्म तारा भी कहते हैं। और कैसा दिखता है भाई ये? ये ऐसा दिखता है जैसे आपको दिखता है चांद। कैसा दिखता है? जैसा दिखता है आपको चांद। और चांद को देखकर जब आप बचपन में कहते थे चंदा मामा दूर के दही पकोड़े बूर के आप खावे थाली में, हमें खवावे प्याली में, और प्याली गई फूट और पता नहीं किसकी बहू गई रूस। ठीक है, तो ये तो बात रही तुम्हारी बचपन की। कहते हैं उम्र के साथ साथ विचार बदल जाते हैं। दोस्तों, उम्र के साथ साथ विचार बदल जाते हैं और यही सबसे बड़ा इसका सबूत यह है, जो बच्चा बचपन में चांद की तरफ को देखकर यह कहता है कि चंदा मामा दूर के, वही बच्चा बड़ा होकर उसको अपने महबूब से तुलना करने लग जाता है। हैं, चांद सी महबूबा हो मेरी कब, मैं ये ऐसा मैंने कब सोचा था, हाँ तुम बिल्कुल वैसी ही हो जैसा मैंने सोचा था। मतलब यार बचपन में तेरा मामा हुआ करता था चांद है, अब तेरी महबूबा हो गई, तूने तो जेंडर ही बदल दिया इसका है। अरे इसको फीमेल को मेल में कन्वर्ट कर दिया, मतलब मेल को फीमेल में कन्वर्ट कर दिया। तो यार पता नहीं क्या होगा इस दुनिया का। चलो भी बढ़ते हैं आगे, देखते हैं जो भी होगा, तुम भी देखना हम भी देखना, जिंदे रहे तो देखेंगे, बाकी कुदरत का कोई पता नहीं, कोरोना काल है। श्वेत बामन ठंडा होकर काला बामन यानी ब्लैक बामन में परिवर्तित हो जाता है। श्वेत बामन, श्वेत बामन ठंडा होकर काले बामन में यानी काले बामन में ब्लैक डर्फ में परिवर्तित हो जाता है। जब पर, परिवर्तित हो जाता है कैसा दिखता भाई? ऐसा दिखता भाई, वो ऐसा दिखता जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं। कैसा दिखता है? ऐसा दिखता जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं। 1.4 एमएस अधिक द्रव्यमान होने पर, 1.4 एमएस अधिक द्रव्यमान होने पर मुक्त घूमते इलेक्ट्रॉन, मुक्त घूमते इलेक्ट्रॉन अत्यधिक वेग पाकर नाभिक को छोड़कर बाहर चले जाते हैं, नाभिक को छोड़कर बाहर चले जाते हैं तथा न्यूट्रॉन बचे रह जाते हैं और इस अवस्था को न्यूट्रॉन या पल्सर तारा कहते हैं। इसी अवस्था को न्यूट्रॉन या पल्सर तारा कहा जाता है। इसी अवस्था को न्यूट्रॉन या पल्सर तारा कहा जाता है। समझ में आई बात नहीं आई भाई? चलिए बढ़े आगे। आगे देखिए न्यूट्रॉन तारा, ये न्यूट्रॉन नहीं भी है, न्यूट्रॉन तारा है, गलती से हो गया इसमें, बाई मिस्टेक, टाइपिकल मिस्टेक है। चलिए न्यूट्रॉन तारा भी असीमित समय तक सिकुड़ता चला जाता है और अर्थात न्यूट्रॉन तारे में अत्यधिक परिमाण में द्रव्यमान अंततः एक ही बिंदु पर संकेंद्रित हो जाते हैं और ऐसे असीमित घनत्व के द्रव्यमान युक्त पिंड को कृष्ण छिद्र या ब्लैक होल कहते हैं। हिस्ट्री में आपने सुनी होगी ब्लैक होल की घटना। इतिहास में ब्लैक होल की घटना आपको देखने को मिलती है, लेकिन यहाँ ब्लैक होल का मतलब उस ब्लैक होल की घटना से नहीं है। यहाँ ब्लैक होल का मतलब एक ऐसी परिस्थिति से है, एक ऐसे कृष्ण छिद्र से है, यानी तारों की एक ऐसी अवस्था से है जिसमें से प्रकाश को भी पार नहीं किया जा सकता, जिसमें से प्रकाश भी पार नहीं हो सकता। कृष्ण छिद्र मतलब बहुत काला सा, वो काला स्याह काला, ठीक है, वो वाली बात।
इस ब्लैक होल से ही कहें, इस ब्लैक होल से किसी भी द्रव्य, यहां तक कि प्रकाश का पलायन नहीं किया जा सकता है, प्रकाश का भी पलायन नहीं किया जा सकता, इसलिए ब्लैक होल को देखा नहीं जा सकता है। अरे गुरुजी, जब देखा नहीं जा सकता तो फिर आपने कैसे देख लिया? भाई मैंने नहीं देखा, हम तो Geography को एक अवधारणात्मक विषय मानकर चल रहे हैं और जैसी अवधारणा, जैसे सिद्धांत हमारे भूगोलविदों ने हमें दे दिए वैसे हम पढ़ा रहे हैं। एग्जाम में आएगा, आप आंसर देना, बढ़िया सी नौकरी मिलेगी, उसके बाद तो तुम्हें पता है मिलेगा क्या क्या। ठीक है, चलिए, जॉन व्हीलर, ये नाम बड़ा है, बहुत अच्छा लगता है मुझे बोलने में भी। जॉन व्हीलर को ब्लैक होल की संकल्पना प्रतिपादित करने का श्रेय जाता है, मतलब जो क्रेडिट जाता है वो जॉन व्हीलर को जाता है। रॉक ब्लैक होल दो या दो से अधिक ब्लैक होल का एक समूह है। जो रॉक ब्लैक होल है वो दो या दो से अधिक ब्लैक होल का क्या है, एक समूह है दोस्तों। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। अब बात करते हैं सर जी तारामंडल क्या है, क्या है तारामंडल क्या है? बहुत लेट देरी से आ रहा लिखा हुआ, ये सिस्टम थोड़ा अभी डिजिटल बोर्ड हैंग चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं। ये तारों के समूह प्रत्येक तारामंडल की विशिष्ट आकृति होती है जिसके आधार पे, जिसके आधार पे प्राचीन काल में इनका नामकरण किया गया था। मतलब जैसी जिसकी आकृति होती है वैसा उसका नाम रखा जाता है। एक रागनी वाला रागनी गा रहा था कि सोच समझ के नाम रखे थे पहले पंडित वेदाचारी, और नाम से उल्टे कर्तव्य करते देखे हैं नर नारी। हो भी ऐसा रहा है, जिसका नाम रख दिया अमर सिंह, वो जल्दी ही चलने के लिए, जिसका नाम रख दिया चमेली, भगवान करे कोई उसके धोरे जाना पसंद ना करे। मतलब नाम से उल्टे कर्तव्य करते। जिसका नाम फकीर चंद है वो धनवान है, जिसका नाम धनपत है वो भीख मांग रहा है। तो नाम से उल्टे कर्तव्य करते देखे हैं नर नारी। कुछ ऐसा ही मतलब नामकरण होता था उस समय उसकी स्थिति को देखकर। लेकिन चलिए, आधुनिक समय में नवासी तारामंडल है, संख्या पूछ ली जाती है और बहुत बार पूछी भी है, आपको बता दूं। नवासी तारामंडलों की जानकारी उपलब्ध है, जिनमें हाइड्रा सबसे बड़ा तारामंडल है। हाइड्रा जो है वो सबसे बड़ा तारामंडल है। सेंटोरस एवं जैन जेमिनी, सेंटोरस एवं जेमिनी आदि तारामंडल के अन्य उदाहरण हैं, जिनको इतना पढ़ना उचित नहीं है, जितना आपको जितना पढ़ा दिया मैंने उसको आप पढ़ते रहिएगा, उससे ज़्यादा आपको वनडे एग्जाम में नहीं पूछेगा। वनडे छोड़िएगा, यूपी पीसीएस दे लेना, सिविल सर्विस स्टेट लेवल का कोई भी एग्जाम दे लेना, अगर तारों के जन्म और मृत्यु से क्वेश्चन आता है दोस्तों इससे बाहर नहीं जाएगा, आई प्रॉमिस यू. याद करना अतुल सर को कि किसी टीचर ने, किसी चश्मे वाले टीचर ने पढ़ाया था किसी एक चैनल पर, मजा आ रहा था जब वो पढ़ा रहे थे, और ये बात उस टाइम पे कही थी, एग्जाम टाइम पे याद आ गई, हमने कर दिया और हमें नंबर मिल गए और आज हम खुश हैं, नौकरी मिल गई। ठीक है, चलिए, केसर तारा, एक केसर नहीं है क्वेसर है, इसमें जो वह नाधव है वो छिपा हुआ है, आधा वह जो है वो छिपा हुआ है। ठीक है, तो क्वेसर तारामंडल की हम लोग बात करते हैं। क्वेसर तारामंडल ये अत्यधिक चमकीले आकाशीय पिंड है। कैसे हैं? अत्यधिक चमकीले आकाशीय पिंड है। आकार में आकाशगंगा से छोटे होने के बावजूद क्वेसर उससे अधिक मात्रा में ऊर्जा उत्सर्जन करते हैं। इनकी खोज उन्नीस सौ बानवे में की गई थी।
एक बात आपको बता दूं दोस्तों, थ्योरी को या जीएस को याद करने का एक तरीका है जिसको मैं फॉलो करता हूं, उम्मीद करता हूं कि आप लोग भी उसे फॉलो करेंगे। क्या तरीका है? जैसे जैसे जो भी सन आपके सामने है, अगर उस सन से रिलेटेड सन आपको कोई दिख रही है या कोई याद आ रही है तो तुरंत उसको क्या कर लें आप, तुरंत उसको क्या कर लें आप अपने माइंड में रिवाइज कर लें, आप अपने माइंड में उसको रिवाइज कर लें। जैसे यहाँ आ गया उन्नीस सौ बानवे, यार मुझे तुरंत याद आ गया बानवे तो कोई एक सेन हुआ करती थी, हाँ हुआ करती थी। चौदह सौ बानवे ईस्वी में क्रिस्टोफर कोलंबस ने दुनिया की, दुनिया में एक नई जगह की खोज की जिसको नई दुनिया कहा गया, उसे वर्तमान में यूएसए यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका यानी अमेरिका उसको कहा जाता है। भारत की खोज करने के लिए निकला था क्रिस्टोफर कोलंबस, लेकिन उसने चौदह सौ बानवे ईस्वी में किसकी खोज कर गई? अमेरिका की। उसके बाद भारत की खोज करने के लिए आया था वास्को डी गामा चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में। सत्रह मई चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी को भारत की समुद्री रास्ते से खोज करने वाला वास्को डी गामा भारत के प्रायद्वीप भारत पर कालीकट राज्य पर आता है, कालीकट तट पर आता है। जमोरिन उसका स्वागत करते हैं, काली मिर्च लेके जाता है, साठ गुना लाभ पर बेचता है, हड़कंप बच जाता है कि भारत में एक ऐसी चीज़ है जो बहुत बड़ी मात्रा में खरीदी बेची जा सकती है। भारत के अंदर अंग्रेज आते हैं, बहुत सारी चीज़ें, साढ़े तीन सौ वर्ष तक राज होता है। उसके बाद हम आज़ादी हासिल करते हैं एंड then प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी को बनाया जाता है और उसके बाद धीरे धीरे देश का प्रचार प्रसार विकास चल रहा है और आज हम इस इक्कीसवीं सदी में जी रहे हैं। चलो दोस्तों बढ़े आगे। ये अत्यधिक चमकीले आकाशीय पिंड है और आकार में आकाश गंगा से छोटे होने के बावजूद भी क्वेसर उससे अधिक मात्रा में ऊर्जा उत्सर्जन करते हैं। उनकी खोज उन्नीस सौ बानवे में हुई थी। ठीक है, बढ़े आगे। चलिए, ग्रह क्या है भाई? ग्रह क्या है गुरुजी? चलिए, तारों की परिक्रमा करने वाले प्रकाश रहित, देखो प्रकाश रहित, कभी कभी ऐसा होता है कि छोटी सी गलती आपको आपके अर्थ में अनर्थ कर देती है। रहित और सहित में स और र का अंतर है। सहित मतलब उसके साथ, रहित मतलब उसके बगैर। तो भैया यहाँ पर प्रकाश नहीं होता जिनमें, और वो परिक्रमा करते हैं तारों की, वो आपके ग्रह कहलाते हैं। ये तारों के प्रकाश से ही प्रकाशित होते हैं, जैसे पृथ्वी, पृथ्वी चमकती है, चंद्रमा चमकता है। कुछ बच्चे सोच रहे होंगे जी ना जी चंद्रमा तो रात को बहुत जोर से चमके है, मजा आ जाओ उसे देख के, बिल्कुल हमारे चौक में तो पूरा उजाला रहा है, आप कैसे कह रहे हो उसमें रोशनी ना होती? दोस्तों उसमें रोशनी नहीं होती, उसके अंदर चंद्रमा तो बल्कि उपग्रह है, जो ग्रहों की भी परिक्रमा करे उसको उपग्रह बोलते हैं। ठीक है, चलिए उपग्रह क्या होते हैं? ग्रह की परिक्रमा करने वाले छोटे आकार के आकाशीय पिंड को हम उपग्रह कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? हम उपग्रह कहते हैं। जैसे चंद्रमा, जैसे चंद्रमा, इसको हम बड़े आगे चलिए। तो दोस्तों अगर सेशन आपको, वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को एक बार शेयर जरूर करेगा अपने सभी मित्रों के पास, सभी अपने सखी सहेलियों के पास, सभी अपने दोस्तों के पास, जो भी आपके साथ हमारे साथ इस वीडियो में जुड़े हुए हैं, सबको बताना कि कोई टीचर है जो आपको पढ़ाता है। आइए बात करते हैं क्षुद्र ग्रह के बारे में। क्षुद्र ग्रह इंग्लिश में जिसको एस्ट्रॉइड कहते हैं, अर्थात उपग्रह के तो हमने करा दिया है।
एक मिनट में चलिए बढ़े आगे। देखिए उपग्रह हम करा चुके हैं। क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं? क्षुद्र ग्रह बहुत छोटे छोटे से आकार के कुछ उल्का पिंड होते हैं, सॉरी खगोलीय पिंड होते हैं, जो आपको देखने को मिलते हैं कहाँ पर? बृहस्पति और मंगल के बीच, बृहस्पति और मंगल के बीच। अथवा एस्टेरॉयड एक खगोलीय पिंड होते हैं जो ब्रह्मांड में विचरण करते रहते हैं। ये अपने आकार में ग्रहों से छोटे और उल्का पिंडों से बड़े होते हैं। ग्रहों से छोटे और उल्का पिंडों से क्या होते हैं दोस्तों? बड़े होते हैं। खगोल विज्ञानी सर विलियम हर्शेल को ग्रह शब्द को प्रस्तावित करने के लिए प्रेरित किया, जिसे ग्रीस में एस्टेरॉइड्स के रूप में तब्दील किया गया, जिसका अर्थ है तारा, यानी तारे जैसा, तारे जैसे आकार का, और प्राचीन ग्रीक तारा ग्रह से व्युत्पन्न होता है, इससे ही उत्पन्न होता है। खोजा जाने वाला पहला क्षुद्र ग्रह सेरेस 1819 में ग्यूसेप पियाजे द्वारा पाया गया था और इसे मूल रूप से एक नया ग्रह माना गया था। इसे मूल रूप से एक नया ग्रह माना गया था। संयुक्त राष्ट्र ने 30 जून को अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस की घोषणा की ताकि क्षुद्र ग्रह के बारे में जनता को शिक्षित किया जा सके। अंतर्राष्ट्रीय एस्टेरॉयड दिवस की तारीख 30 जून 1908 को साइबेरियन रूसी संघ पर टंगुस्का क्षुद्र ग्रह की सालगिरह की स्मृति में मनाई जाती है। और बताओ दोस्तों, इससे ज़्यादा जानकारी कोई यूट्यूब पे दे रहा तुम्हें? फ्री ऑफ कॉस्ट बिल्कुल नहीं दे रहा होगा यार। ऐसे मैं जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ना, शायद आपको मतलब यूट्यूब पे ऐसा फ्री नहीं मिल रहा होगा आपको। पढ़ा, बहुत टीचर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। कृत्रिम उपग्रह क्या होते हैं? कृत्रिम उपग्रह को मतलब आर्टिफिशियल सैटेलाइट बोला जाता है इंग्लिश में, और आर्टिफिशियल सैटेलाइट कृत्रिम उपग्रह मानव द्वारा निर्मित एक उपग्रह है जिसको पृथ्वी से बाहर को, ये पृथ्वी से बाहर की दुनिया, पृथ्वी से बाहर की दुनिया की घटनाओं का पता लगाने के लिए अंतरिक्ष में छोड़ा जाता है कि पृथ्वी के बाहर चल क्या रहा है। पहला कृत्रिम उपग्रह स्पुतनिक वन था। पहला कृत्रिम उपग्रह स्पुतनिक वन सोवियत संघ द्वारा 4 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को, इससे 100 साल पहले अठारह सौ सत्तावन को भारत में क्रांति हुई थी, जिसको कहते हैं स्वतंत्रता संग्राम, ठीक है, अठारह सौ सत्तावन को शुरू किया गया। उसने सेर्गेई कोरोलेव के साथ मुख्य डिजाइनर के रूप में सोवियत संघ स्पुतनिक कार्यक्रम यानी स्पुतनिक प्रोग्राम शुरू किया। इसने सोवियत संघ और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच अंतरिक्ष रेस को शुरू कर दिया था। दोस्तों, उल्का पिंड क्या होते हैं गुरुजी? उल्का पिंड क्या होते हैं इसके बारे में भी हमें बताइएगा। उल्का पिंड क्या होते हैं? देखिए, उल्का पिंड आकाश में कभी-कभी एक ओर से दूसरी ओर अत्यंत वेग से जाते हुए अथवा पृथ्वी पर गिरते हुए जो पिंड दिखाई देते हैं उन्हें उल्का और साधारण बोलचाल में टूटते हुए तारे अथवा लूका भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों हम इनको?
लुका भी कहते हैं। ठीक है, उल्काओं का जो अंश वायुमंडल में जलने से बचकर पृथ्वी तक पहुंचता है उसे उल्का पिंड कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों हम उसको? उल्का पिंड हम उसको कहते हैं। चलिए बढ़े आगे। अब आते थी पुच्छल तारों की। धूमकेतु या पुच्छल तारे, धूमकेतु या पुच्छल तारा धूल और जमी हुई गैसों के बने होते हैं। सूर्य के समीप आने पर गर्मी के कारण जमी हुई गैसें और धूल के कण सूर्य से विपरीत दिशा में फैल जाते हैं और सूर्य की रोशनी परिवर्तित कर चमकने लगते हैं, जिसको पुच्छल तारा कहा जाता है। यानी इधर से इसमें हवा लग रही है, इसको पीछे की तरफ धकेला जा रहा है, इसमें एक पूंछ सी बन जाती है, जिसके इसको पुच्छल तारा कहा जाता है दोस्तों। यह इसका नाभिक न्यूक्लियस कहलाता है और सूर्य की विपरीत दिशाओं में बर्फ और धूल का चमकीला हिस्सा पूंछ की तरह लगता है, इसे कोमा कहा जाता है और यह हमेशा सूर्य से विपरीत दिशा में देखने को मिलता है। धूमकेतु की इस पूंछ के कारण इसे पुच्छल तारा कहते हैं। धूमकेतु की इस पूंछ के कारण इसे क्या कहा जाता है दोस्तों? इसी को ही पुच्छल तारा कहा जाता है। बड़े आगे चलिए दोस्तों, अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों कैसी लगी आज की आप आज की ये वीडियो? मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत अच्छी लगी होगी, बहुत अच्छा आप लोगों को समझ में आया होगा। जिस फनी वे में, जिस ट्रिकी वे में, जिस बेहतर तरीके से मैंने आपको प्रेजेंटेशन दी है, ऐसे ही मैं चाहता हूं कि आप लोग इस वीडियो को वायरल करें, सभी बच्चों तक पहुंचाएं। दोस्तों ऐसी दमदार और ट्रिकी और कॉन्सेप्चुअल वीडियो के साथ मैं ATUL MASOTIYA मिलूंगा एक बार फिर आपके साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, खुदा हाफिज।